खार्किव में लगभग हजार भारतीय छात्र छात्राएं हैं। प्रयास यह है कि उनको अगर ये सीजफायर हो जाता है, अगर ये सीजफायर जमीन पर दिखने लगता है और आईसीआरसी रेड क्रॉस की कमेटी की टीम वहां पहुंच पाती है रसद सामग्री लेकर, खाना पानी लेकर, तो उसी रास्ते से बच्चों को वहां से निकालकर, भारतीय बच्चों को और विदेशी छात्र छात्राएं जो पढ़ रहे हैं लगभग 35 किलोमीटर दूर रूस के बेलगोरोड बॉर्डर पर ले जाकर रूस ले जाया जाने में संभव हो पाएगा। लेकिन क्या ये असॉल्ट ऑफ Kyiv से पहले की आहट है? ये जो बमबारी मेरे पीछे रुक रुक कर अब सुनाई दे रही है, जो एयर रेड सायरन बार बार बज रहे हैं, मेरे साथ मेजर जनरल सुधाकर जी भी जुड़ रहे हैं, एक रक्षा विशेषज्ञ है, भली भांति इस क्षेत्र पर उनकी उनकी पढ़ाई है, नजर बनाए हुए हैं। जनरल साहब, आपकी दृष्टि में क्या रूस की सेना अब सीधा Kyiv पर कंसंट्रेट करेगी या अभी कई और प्रोविंसेस है जहां उसे विरोध का सामना करना पड़ रहा है, पहले वहां फिर Kyiv?
गौरव, सबसे पहले <clears throat> नमस्कार और आपको बधाई हो और राजेश जी को भी बधाई हो। जिस किस्म की वॉर जोन रिपोर्टिंग आप कर रहे हैं ये बहुत ही एक unique and I would say exceptional standard का है और मिनट टू मिनट और पूरा राउंड द क्लॉक जो रिपोर्टिंग हो रहा है, चाहे हम कितने भी आपकी तारीफ करें फिर भी कम।
Thank you sir,
जो चीजें आप मेरे को पूछ रहे हैं ये लड़ाई चंद एक मुद्दों के साथ जुड़ा हुआ है।
धन्यवाद सर।
अगर आप मेरे को थोड़ा परमिशन देंगे तो मैं कुछ कहना चाहता हूं इसमें कि <clears throat> ये जो Kyiv की लड़ाई मेरे एनालिसिस के मुताबिक चाहे कितने भी ग्राउंड सिचुएशन आपको ये डिपिक्ट करे या जाहिर करे कि गोला बारूद शुरू हो गया है, अंदाजन अगले 24 या 48 घंटे के अंदर ये Kyiv जो है कैप्चर हो जाएगा।
जी
आ, मेरे नजरियों से मैं एक दूसरा पहलू लाना चाहता हूं कि ये जो लड़ाई हो रहा है यूक्रेन के अंदर ये कुछ पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव के साथ जुड़ा हुआ है और कुछ मिलिट्री ऑब्जेक्टिव के साथ जुड़ा हुआ है। मिलिट्री ऑब्जेक्टिव मिसाल के तौर पे जैसे ब्लैक सी को कट ऑफ करना, ये एक मिलिट्री ऑब्जेक्टिव हो जाता है। और जब सब ऑब्जेक्टिव देखते हैं, जैसे खेरसोन को उन्होंने कैप्चर करके और लोकल गवर्नमेंट को टेक ओवर कर लिए हैं, ये एक हिस्सा बन जाता है एक military objective which contributes towards political objective.
जी,
ना पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव का क्या है, तीन पहलू हैं। सबसे पहला पहलू मेरे सोच विचार के मुताबिक इज द डीमिलिटराइजेशन।
ठीक
सेकंड है कि Ukraine has to declare itself neutral formally, और तीसरा है it has to renounce its bid for joining from NATO.
ठीक
इन तीनों मुद्दों को मद्देनजर रखते हुए ये सारे जो हरकतें हैं, क्योंकि साथ साथ टॉक भी चल रहा है, डिप्लोमेटिक एफर्ट भी चल रहे हैं, जब तक पुतिन के हाथ में कुछ लिखित या फॉर्मल रूप में नहीं आएगा, ये Kyiv की लड़ाई जो है इतने जल्दी ये समाप्त नहीं करेंगे।
जी।
This is my understanding, back to you.